हे एवरीवन, मैं हूं Rk और आप देख रहे हैं Rk tech zone. दोस्तों ये जो वीडियो है वो मल्टीमीटर वाले वीडियो का चौथा एपिसोड है, यानी कि चौथा भाग है। और आज के इस वीडियो में हमारे पास कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स है, या जैसे कि यहाँ पे डायोड है, देख सकते हैं डायोड, और यहाँ पर एलईडीज़ और कुछ रजिस्टर्स भी हैं। तो इनका जो है Resistance हम इस मल्टीमीटर से जो है फाइंड करके दिखाएंगे आपको कि कैसे हम इस मल्टीमीटर से जो है Resistance निकाल सकते हैं इनका। चलिए Resistance निकालना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हमें जो अपना मल्टीमीटर है उसके नॉब को हमें यहाँ पर जो Resistance वाला जो पोर्शन है वहाँ पे सेट करना है। तो यहाँ पे 200 ओम, उसके बाद है जो 2000 ओम, उसके बाद 20 किलो ओम, उसके बाद 200 किलो ओम, उसके बाद 2000 किलो ओम। तो हमें यहाँ तक का हमें मेज़र नहीं करना है, बहुत ज़्यादा जो वैल्यू हो जाता है। यहाँ पर हमें जो है 200 ओम, 2000 ओम और यहाँ पर 20 किलो ओम, यहाँ तक हमें जो है मेज़र करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास है एक डायोड, तो सबसे पहले इसी का जो हम Resistance मेज़र करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसे 200 पे सेट करते हैं और 200 पे चेक करते हैं कि इसका Resistance क्या 200 के अंदर आता है। अगर 200 से ज़्यादा रहा तो इसमें जो है कोई भी वैल्यू इसमें नहीं बताएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं डायोड में एक सिल्वर लाइन बना है। तो यहाँ पर जो है इस तरफ जो हमें इस नेगेटिव प्रोब को लगाना और इस तरफ पॉजिटिव को। अगर हम इसे उल्टा लगाते हैं तो ये वैल्यू नहीं बताएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं बता रहा है। तो इसका जो Resistance है वो 200 से ज़्यादा है, 200 ओम से ज़्यादा है। इसको चेंज करके भी देख लेते हैं। यहाँ पर जो इसका Resistance है वो 200 ओम से ज़्यादा है, तो इसे हम 2000 ओम पे सेट करते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 612 ओम, इसका जो वैल्यू है 612 ओम इसका Resistance है इस डायोड का। तो हमारे पास एक और बड़ा सा डायोड और है, इसका भी Resistance चेक कर लेते हैं। तो निगेटिव और ये पॉजिटिव, निगेटिव पॉजिटिव, तो पर देख सकते हैं इसका जो Resistance है वो 532 ओम है, 532 ओम। और इसी को अगर हम किलो ओम में देखें तो किलो ओम में इसका वैल्यू नहीं बताएगा, क्योंकि किलो ओम जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है। 2000 ओम पे देखें तो इसका वैल्यू जो है 530 के आसपास, अप्रॉक्स नहीं बोल सकते, लगभग आसपास वहाँ पर आ जाएगा 530 ओम। ये तो हो गया डायोड्स का Resistance. अब यहाँ पर हमारे पास है कुछ रजिस्टर्स, तो इनका भी वैल्यू चेक कर लेते हैं। यहाँ पर इनका जो है वैल्यू जो है कलर कोड के हिसाब से भी निकाल सकते हैं, लेकिन कलर कोड में कैलकुलेशंस करना पड़ता है, तो कैलकुलेशन के लिए इतना टाइम नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर मल्टीमीटर का यूज़ कर रहे हैं। तो मल्टीमीटर का यूज़ में जो है Resistance का रजिस्टर का Resistance जो है फाइंड करना, वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक लेते हैं और देखते हैं। देखिए यहाँ पर 2000 ओम में ये जो है सेट है मल्टीमीटर, और यहाँ पर हमने जो प्रोब लगा दिया, फिर भी जो वैल्यू नहीं बता रहा है, क्योंकि इस रजिस्टर का जो Resistance है वो 2000 ओम से ज़्यादा होगा, इसलिए यहाँ पर ये वैल्यू नहीं बता रहा है। तो इसे हम 20 किलो ओम पर सेट करते हैं, उसके बाद चेक करते हैं।
तो यहाँ पर भी ये जो है वैल्यू नहीं बता रहा है, कोई भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। तो इसको फिर से चेंज करते हैं, आगे बढ़ाते हैं इसको। तो यहाँ पर देख सकते हैं 34 किलो ओम, मतलब इसका जो वैल्यू है 20 किलो ओम से भी ज़्यादा है, इसलिए ये जो वैल्यू नहीं बता रहा था 20 किलो ओम पे। तो यहाँ जब हमने इसे 200 किलो ओम पे सेट किया तो ये जो है वैल्यू बता रहा है 34, 36, 34, 35 के आसपास जो इसका Resistance है, इसका वैल्यू, इस रजिस्टर का जो वैल्यू है वो 34 के आसपास है। इसके अलावा किसी और Resistance का भी देख सकते हैं, रजिस्टर का देख सकते हैं। यहाँ पर दूसरा रजिस्टर ले लेते हैं और इसे 20 किलो ओम पे सेट करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसका जो वैल्यू है वो 3.16 किलो ओम। एक और Resistance लेते हैं दूसरा, इसका भी जो है 20 किलो ओम से ज़्यादा होगा शायद, इसलिए यहाँ पर जो है रीडिंग शो नहीं कर रहा है। और लेते हैं एक और, देखिए इसका भी 3.18 किलो ओम, इसका चेक करते हैं। इसका भी कितना आ रहा है, कितना आ रहा है। जब तक रीडिंग जो है रुक नहीं जाता, वेरिएबल रहेगा तो उस रीडिंग को हमें नहीं लेना होता है। जब तक रीडिंग स्थायी ना हो उस रीडिंग को नहीं माना जाता। यहाँ पर 4.48 जो इसका वैल्यू आ रहा है। और इसके बाद एक और Resistance है, तो इस Resistance को भी देखते हैं। इसका भी जो है 20 किलो ओम से ज़्यादा, इसलिए इसमें रीडिंग नहीं बता रहा है। तो यहाँ पर हमने देखा Resistance का रजिस्टर्स का जो है Resistance हमने निकाला। उसके बाद उसके पहले हमने निकाला था डायोड्स का Resistance. तो इस तरह से जो है digital multimeter से Resistance find कर सकते हैं, किसी भी रजिस्टर का जो है Resistance निकाल सकते हैं। तो कुछ इस तरह से जो है इस digital multimeter से हम रजिस्टर का Resistance find कर सकते हैं, Resistance निकाल सकते हैं किसी भी इलेक्ट्रिक कंपोनेंट का। तो ये हो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया, पसंद है तो लाइक करो, कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर पेज फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक को पेज को फॉलो करो और लाइक करो।